नमश्कर दोस्तों मैं निहासेल नवभारती परिवार में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि हमारे बनाये में वीडियोस आपको पसंद आ रहे होगे तो उन्हीं वीडियोस को ध्यान में रखते हुए करती है वाम नए टेक्नॉलोजी का प्रियोग करते हुए आपकी सामने तरुपसित है आपका कष्वा 10 की पार्थिप्सक्षितित का पार्ट 2 तुल्सी दार्षजी कोईरा रचित राम लक्षपन्परश्णां संभाद को लेग एक उपसंद है तो रान लक्ष्क्म प्रश्राम संभाथ को पढ़ने से पेड़े हम उनकी रचनागार जो तुसिताजी हैं से उनकी बारे में चर्चा करना क्या आवश्च्थ है क्योंकि आपकी खष्ञा नौ से लितों गे कख्षा बारा तती जो पाठ्थे पुस्थके है उनके पाठ्थे क्रम के अंदर जो आपका प्रश्ण पत्र बनाने का जो तरीटा होता है उनमें कभी परिचा और लेखा परिचा अनिवारे रूम से प्रश्ण आपका आता है तो इसलिए हमें लेख़ परीचर तरी परीचर बढ़ना हुआत आवशिर्थ है क्योंकि उनसे हमारा प्रश्ण आता है 100% आपका एक प्रश्ण से होता है तो तुलसिदार जी के बारे में मैंने जान देता है कहा दाथ है कि जब पैदा हुए थे उस समय इह अवुक्त नक्षक्र में हुए थे और उससे अश्प माना जाता था अमंगर ताता था ऐसी में जेल्श होती है कि जब पैदा हुए थे ये 5 सार प्रश्ण समध क給 शानग हुए थे की लोटे से इने प्याग दिया था और इनकी जो दासी थी मुनिया उसको दिया था मुनिया ने ये तुल्स09 दासी का लालतां किया और इंका लालतांक कि अब रिता है उसी समय जब और रामायर जो पादमिकी द्वरा रचित उसका ज्ञानिने करवाया तो उसी को आधार मना करके तुल्सिदार जी ने हमारे भारती ये भुत्तों का जो कंटा हा सहा जाता है किसे राम चर्द मानस को उस राम की रचना की उसका निर्मान किया ठीक है राम चरत्र मानस जरह है इनकी प्रसिद्धी का अधार ग्रंथ माना जाता है और राम गुत्त कावय धरा जो है भुत्ति काल की जो सगुण शाखा है सगुण शाखा के दो भागाते हैं कृष्ण कावय धरा और राम भुत्ति कावय धरा तो कृष्ण कावय धरा के प् करें पनिन तुसीधार जी की बारहों और प्रमुप रचनाय मानी जाती है जिन्हे राम च врण कुम्रानिक मान है याइनि हुआ ही की को से निवंदकार पनी जाते हैं jest बजान की मंदर है, राम लना नहचू है, बहुत सारे रचनाओं इथी जिन मेंसे इन्होंने 12 रचनाओं को प्रमारिक माना और इसके अगावा राम साहिवते से संबंदित, राम और राम रम युद्ध से संबंदित जो रचनाओं है उन रचनाओं में विश्व की सौ रचनाओं में हमारी जो राम तरित्रमानस है इस राम तरित्रमानस को चियानिस्वा इस्थान दिया गया है कौन सा इस्थान दिया गया है? चियानिस्थान दिया गया है यह देखे हमारी इस राम जरत्रमारस को 46 वा इस्थान दिया गया है ठीक है अब राम जरत्रमारस रहा है राम जरत्रमारस को साथ कांड में दिभाज़त किया गया है इसे महा कावे नहीं माना जाता है क्यों नहीं माना जाता है कि कावे की दरश्टी से दर देखें कविए दश्नि से किसी भी रच्ता में आठ घंड होनी चाहिए कि आठ भाव वही राम्ठीत्र जे सत्र मानशनि की आणी में ऐन स lodge सबसे पहला है बालकांट बाल कांट के बाद आता है अयोज्या कांट फिर आता है आरन्य कांट फिर आता है पिश्किंधा कांट फिर आता है सुंदर कांट जिसका पढ़न आज भी मंगलावा और शनिवार के दिन मंदिरों में होता है धरों में किया जाता है हिर्माजी के मंदिर में ठीक है इसके अला वह बहुत बुली हुई थी, तैनिय हुई थी, तब इनों ने हनुमान बाहुत नामत ग्रंथ की रशना कीती और हनुमान बाहुत ग्रंथ जो है, वह आज भी उसके चौपाइयों का कटन बाथन किया दता है किसी भी पीडा से बचने के लिए, ठीक है, तो ये क्या था हमारा तुसिदार जी का परीचे अब हम काविय पेलिटे लेख्या है जो हम रशना पढ़ने वाले हैं उस रशना की पाई में जालते हैं तो हमारी जो पध्या काविय पठ्व मुस्तग में सब्भिलिट किया गया है यह आपको पता है राम तरित्रमालस का पहला कांड बार कांड वह उसे लिया गया और इस अंश के अंदर क्या हो। जब राम और रशवंञ जो उनके गुरु थे विश्वामित्र जी उनके साथ में वन गुबन वन वुबन हो जाते हैं तो जंगन में प्राक्षासों का नाश करते हुए उन्हें से सूचना प्राक्त होती है कि Sita Ji का स्वेमर के अंदर धनुष्ट तोड़ना है तो उनके पास न्यॉता आता है सिज का अमंद्र ना थै जो विश्रामुद्र जी है तो ऊस धनुष्कों यह था कि जो भी धनुष्कों तोडेगा या इस धनुष्के उपर चाप चड़ादेंगा उने से विवहा करेंगी तो कहने का बनिम कॏक कि यहां कि जब स्वैंबर हो रहे है तो अगर जम नहीं पूह रहें तो अगर चजा रहे हैं तो ऐसी फिर्सा आध सिली गजिदे करिंड़ में धनुष्टाइद वह तो तूत यह तो ऑंसे परिप्हार स कपर हुआ। छोारी लुक्र टॉट में से हूइ थी शोकि पता पड़ जाता है है तो बहुत ज़्यादा करो बहुत जब्स स्थान आते हैं जो उ सृजजी में ऑन नहीं गोड़े को साथता है जितले स्थान भाप रहा था लिजा इन्हीं वहां पर। गन्या-टिये वचनों से लिता है तो ये वेंगे शैयरई शैयरे में लिखा हुआ हुआ है। ठीके, एकी जौर हमारी जो नामत्रत्रप्रमादस की आफ़ी दोहा चौपाई शैयरी में लिखी हुई है अब बढ़ते हैं हमारे पहले पद की ओर हमारा जो पहला पद है यह है ना जो सम्धुधन भंजन निहारा हो ही कि एक दास तुम्हारा आय में तो कहा करें किन नहीं रिषा दोलें होनी को ही अब किसका अग्मन होक यहया है सिद्याजी का स्वेट्ञा धर्श तूट चुका है और प्रश व्लत ने के बाद में नाब सम्धुधन भंबन निहारा कि हेनाथ संभुधनु यानि शिवजी का धरुष कि हेनाथ शिवजी के धरुष को भंजनी हारा यानि तोडने वाला होई दास तुम्हारा कि आपका कोई एक दास होगा आए सब कहिए कि नोह है कि क्या अग्या है मुझसे कहिए सुले रिसाइ गोले वन लोगी और राम जी एसे वचनों को सुणकर के शीतर्तवानी को सुद करके जो क्रोधी वढ़ावाले हुनी थे और अब गुस्था परके क्या ऊबले सेवक भुक यो रामें मुसा हुदा ई कि वह क्या क्या है? शत्रुता का कांग किया ना कि सेवताई का सुनाव, रामेदु सिव धनो तोरा अब यह क्या किरें? परशुराम जी, डाम जी से कि रिखिण राम सुनो जिसने भी शिवजी के धनush तोड़ा है सहिस रभाहु समसो रुप मेरा उन सहिस रभाहु के समानी मेरा शत्रू है अब सहिस रभाहु के समानी का शत्रू कैसे है बात यह थी पौराने कथा है कि जो परशुराम जी के पिता थे जमदागी जी जमदागी जी के पास में कामधिनु नाम की गाय थी जो कि देवताओं की गाय मानी करती है तो सैस्त्रपाहु जो बता है वो कामधिनों गाय का अभरण करके अपने पास ले जाता है और कामधिर को जब उप्रेंगें ले जाते हैं तो पश्राम भूड़ित होता है शेरस्तिपरी के वद्ध करियात निम्सकार साराज defending ले 274 लखन नुक्सी एक लखन सिंद करके लक्षबण नुस्कुराने लगें बोले पर इस अधुरई अभुमाने और पश्राम जी का अपमान करते होँ बोले अब ही दिखैई को यह मुनिश्वर है मुनीश्वर हमने बचपन में हमने ना जाने कितने लख थोड़ दिये लड़कपन गड़लरी काई यानि पच्छपने में अपने ना जाने कितने धनुषी तोड़ी है कब आपने अशेरे सकीन ही बसाई कि आपने उन पर तो गभी घुस्सा नहीं किया कि इसी धनुष के ऊपर आकितनी मुंता क्यों है सुनी रिसाई के है भ्रगुकुल रिकेतु और लक्षपन के ऐसे वचन सुनकर के जो परशुराम की ते वह और जादा प्रोधित हो गए और जादा भुसा हो गए और क्या बोले रेचन तो बालत क्या बसर बूल तो हीना सम भाला कि राजा कि तो लneg कल भी क की वरशोंति को समाबर की नहीं वह पैँ जवान को समाबर की नहीं बोल रहा है बते शीव चलाबोल और कि यह चुछ हरा चुन कि यह Medal को समाबर की तो सारा संसार जानता है और इसको तुमने तोड़ दिया इसलिए यहां परशुराम जी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है आगे बढ़ते हैं आगे हैं लखन कहा हैसी हमने जाना सुना वह देव सब धनुष्य समाना हम लख्समानटी यहां पर उत्तर दे परश्व राम जी नहीं कहा कि मूर्प तुझजी धनुषय धनुषय यह साधरerson नहीं सारा संसार जानता है कि यह शिवDaजी का धनुषै तक में प्रत्य उत्तर क्या दे लैं लख्समान ACL ने कहा हसखरखे कि हमारी समझ में ओप चुन गों इन है कि हमेने क्छती यानी क्या अना को है कि आए धर्षुते ना तो कोई लाग है ना कोई हानी है हमारा उसे कोई संबन्ध नहीं है देखा राम नयके वरे कि राम जी तो इसे नया वरे देख रहते हैं इसको नया समझ के लिए देख रहते चुआते तूट रघवती ना दोश नहीं है राम जी तो इसे केवाद नए के भरोसे में देख रहे थे लेकिन यह तो हाथ लगाते ही तूट गया इसमें राम जी कोई दोश नहीं है मुझे निकाज करिये कत्र रसूर है उनी आप बिना ही कारण रोश कर रहे हैं बिना ही कारण क्रोध कर रहे हैं आपको क्रोध करने की कोई आख़कता नहीं है क्योंकि जान भूज करें दर्श को किसी नहीं तोड़ा आगे देखिए बोले जिता ही पर्ष तोगी ओरा अब यह वचल सुन करके जो पर्षु राम जी थे वह और घुसा हो गया अपने फरसे को संभाला फर्षाव का हतियार था उस फरसे को संभाल करके वह बोले रे साथ हषू सुने ही सुभा हो ना मेरा के रे साथ है साथ है बालक समझ कर तेरा वद नहीं कर रहा हूं केवल मुर्ण यह चड जा नहीं हो हूं सद्रफू मत समझना साधू मत समझना बाल अब्रह मचारी अधेख और अधेक क्रूधित सभागाहू भूसे वाला हूं Diskuss waren जोना सॐने सत्लिशाद सेछव mim द्रोही कुअ कि इसका वत होने के बार ने से बाहू प्रशु रामजी के पिता यकुल का रहे नाश कर दिया नाश कि पुरा कि बार भन मचारे अतिको ये विस विद्ध छत्रीकुल द्रोहिय की सारा विश्म में जानता है कि छत्रीकुल का द्रोहिय वपर राम नक्षमड मी क्या है छत्रीकुल के है कि मैंने अपनी बुझाओं के बल पर इस भूमी को कितनी ही वार राजाओं से विधीन कर दिया है विपल बार अमनी देव अनदीनियों का इवार शिवजी को मैंने तेदी है से सभा उजचेदन हारा पर्स विलोग मही को कमारा है राजा पिपलः मेरे फडसे की ओर दे इस फडसे में से सभा उग की हजारो भुजाओं को काठ दिया है मात पितहिजा नहीं सोच बसर करसि महीस पिसोर गर्भण की अर्भग दलन परस्मम अतिगोर आप यहां पर कह रहे हैं कि तो अपने माता-पिता का भला सोच, अपने माता-पिता का भला सोच के अपनी वाणी को लगांते, अपनी वाणी को नियंत्र नगर नहीं तो है राजा के वालग मेरा फ़र्फा इतना फंगोर है कि इसकी किवल आवाज मात्र से शत्राणियों के गर्व में पलने वाला शिशु जो होता है वही मौत की घाट उतर जाता है उसका भी नाश हो जाता है अठाड़ मीवाणी को सयम में तरह धीरे दोल और सोच समझ के बहुत जो भी बोल रहा है है अगे क्या होता है आगे होता है देखिए आगे क्या हो रहा है बी ऐसी लगत ने बोले व्रे दुबानी अहो मुनी सुमहा बुटमानी अब यहां पर रख्ष्मेंट दुबारा से वेंच करें ओहो क्या बात है मुनी तो अपने आपको बड़ा महान समझ रहे बड़ा गयोता समझ रहे क्या बोल रहे है बारबर मुझे कि होड़ा बहार नचाते हो चाहते हो किया है फूंग से पहाड़ उड़ाना चाहते हो यहां कुम्ळबतियां को मिना ही कि यहां पर पर कुपर्बतियां नहीं कोई जो की तरजनीं FIR देच घुमर जाईके नवियंगी कहीं सिंगहें इसहां पर नहीं पर कोही झाल से तुछ क्यांग है ठीक है ब्राइब्रत सम्ज मधि जनेव बिलोगी के आप रखुरिशी के बेटें है आप जनेव धरन करने वाले हैं जो कुछ हुआ सह्यों से नि प्रिस रोगी क्या जो कुछ भी कहा है उसको मैं आपको भामड समझ करके आपको ब्राइब्रोका कि हमारे कुल के अंदर देवता उपर भामबन उपर और भगवान के भक्तों पर और गाई के उपर हाथ नहीं उठाया जाता बंदे पाप अब की रतिहारे कि अगर मैं आपका वद्ध कर देता हम तो मुझे अपकी प्राफ लोगी तो मुझे पाप लगीगा मारका उपाप रही है तुम्हारे कि चाहे आप हमें मारने से भी हम तो आपके पैरों में ही पढ़ना पड़ेगा क्यूंकि आप ग्रामण है और ग्रामण देवता हमारे लिए बहु अपको धनुशर पुलाडा रखने की कोई आशिता नहीं है जो पिलो के अनुचित करें चमाव महामुनी धीर की है महामुनी अगर मैंने कुछ अनुचित कह दिया हो तो आप भ्रामण हो मुझे शमा कर देना सुनी सरोस भगवन समनी बोले ग्राथम्भीर और लक्षमन के ऐसे वचन सुन करके मुनी और जदा प्रोदित हो गया गंभीर वाड़ी में बोले क्या बोले वो बोले कोशिक सुनाओ मंद यहू बालक कोटिल कालग वसनेजकल घालग अब यहाँ पर कौन बैटे हैं विश्वामित्रजी बैठें विश्वामित्रजी में यह कोशिक कहा गया है कोशिक सुनो यह बालक मंद बुद्धी है यह बालक मूर्ग है कुटिल काल वसनेजकल घालग और यह काल के वश होकर के कुटिल बुद्धी हो रहा है और अपने कुल का घातक बन रहा है क्यों भानुबंत्र राकिस कलंकु कि यह सूर्य वंश में चंद्रमा में दाग के समान है निपटे नरंकुस अबद असन्दू की यह बड़ा ही निरंकुष है बड़ा ही अबुत्य है और बड़ा ही बेकार प्रवति का उद्ध है यह अशिश्चता कर रहा है मेरे साथ में काल पबल होई चंद्रमा यह कहों पकाल होने महिना है कि मैं कह रहा हूँ यह थोड़ी ही देर में काल की वश होने वाला है इसकी मिल्ट्यों होने वाले में मैं अभी पका कर कही देता हूं मुझे फिर दोष मत देना तुम्हारे हटका हूँ जो चाहे हो बारा यदि तुम चाहते हुं ये बच जाड़े कहीं प्रताप बलरोस हुँ भलारा कि हमारे प्रताप के पारणबारे में हमारे क्रोध के पार व Els'mारे बंन के बतादो भी आज दो लखन कहों मनेウ जोडे से तुम्हारा कंट को बरने पारा आप अक्षमीं फिर कहते हैं कि यह मुनि आपकी यस का वर्णन आपकी तिर्टी का कोन कर सकता है तुम्हा अच्छ तक बरने पारा कि आपसे ज्यादा आच्छा को motivateります अपने हुँक मूं अतुम्えー पता बहुत बात बहुत तरीके से बहुत प्रकाश ने कर दिया है नहीं संतोष दुपनी कचना हो अगर अब भी आपको संतोष नहीं हुआ तो फिर कुछ कह दीजिए जले इस रोख दुसरे दुख सहो आपके मन में रोख करके दुख को सहन मत कीजिए आपके मन में जो भी आ रहा है न कह दो उसको रोको मत उसको रोकोगे तो आपके मन में क्या होगा घुसा उत्मन होगा तो आपके मन में जो भी आ रहा है कह दीजिए वीर व्रतितों मधीर अच्छोबागा रिदेत नपावाव सुबाग कि आप क्या है सादू है आपको गाली देना शोभा नहीं देता है आपको ध्यरे रखना ही शोभा देता है लेकिन उल्ड़ा हो रहा है पर शिराम जी बहुत क्रोधी सुबागी थे ठीके तो यहां पर यह व्रतितों ही और भी आपको ध्यक्त कि आपको वीर त्धर नहीं करना था थे आपने तो वीर ध्यर धंता है अब गाली रहा है आप करता है आगे है तुम तो काल को मेरे लिए बार बार हांके बुला रहे हो बार बार इसे पुकार रहे हो सुनात लखने के बचन तठोरा पर सुसर्था ध्रयुकर धूरोरा कि यहाँ पर पषुराम चीं रहे हैं बार बार दब गंग भांट दे रहा हैसं तो क्या होगा हैं लख्षवन करें के लोगों वहाँ वपस्तित लोगों से कहा है कौन पश्वराम जी की है लोगों अब मुझे दोश मत देना कटू बालग बालग बद जोग किये बालग कटू बचन बोलने की कारण वद्ध करने योगिये हो गया है कि मैंने इसको बालग समझ कर बहुत चोड़ा बहुत मचाने का प्रयास किया लेकिन अब तो ये मरने का पूरा कारे कर चुका है ये अशिश्टा कर रहा है ये इसके अशिश्टा बर्दाश करने के लिए नहीं है इसके वद्ध के योगिया ही है कौसिक कहा थमी अप रादू कौसिक या निश्टा में तुछी कह रहे हैं कि है सादुमरार इनके गत्यों को शमा कीजिए इनका प्राद शमा कीजिए बालग दोश गुनगना या सादू कि बालग के गुण और दोश को सादू जन नहीं किनते हैं अभी मैंने आपको बतायाता है कि सादू संजय सी जो होते हैं वो किसी के गुण और दोश को नहीं किनते हैं तो सादू जो होता है वो बालग के दोश गुण को नहीं किनता है हर रटार यापर regulator आगे अपरा दे गुरू दोश कि एक यह मेरे से जबसक्रत करें जा रहा है तो इनन अब अपर से गया क्योम्हूर दोश की हो गया तो यह क्या है इसके बचन कैसे हैं कठोर के साम कुलाड़े के समाने दूसरा यह निरंकुष्टा कर रहा है और तीसरा यह गुरु द्रोही मेरे सामने खड़ा है उत्तर देख छोड़े भी नुमारे केवल को सिर्व तुमारे कि यह उत्तर पर उत्तर दिया जा रहा है यह बत्तम इसी कर रहा है और रेकिन फिर्मी में से छोड़ रहा हूं तो है कौशिक है विश्वामित्र केवल आपकी शियर सभाव के कारण ना थे एंग काटी कुठार कठोरे गुरह और अपर उत्तर ही में उत्तर है उत्तर में इस और में कालकागण बना याझ कोशिका विश्वामित्र जी है मिश्रा मित्रजी जब पष्णु राम जी की वायनी सुनी तो मन ही मन मुश्कुराए कि यहां पर मुणी को पष्णु राम जी को हरी ही हरी सूधरी है आयमे खांडेना उख मेरे अजान बूझ अभूझ कि यह जो राम लक्ष्णया खेड़े हैं कोई साधरन शक्रिय नहीं है साधरन मनुश्य नहीं है यह कुआन है स्वयम भगवान के अवतार है यह साधरन डिन्ने की खाण लगने जब कि है क्या यह लोए इस भनेवे खाणड अर्था तलवार है जो आसानी से भूलने वाली चीज नहीं होती है कहने का दर्परी क्या है यहां पर पश्रु राम जी जब राम और लक्ष्वंटा वज रहने की बात कर रहे हैं यहां पर तुम कौशिक जी मन्हिमान सोचते हैं कि अब तक इने जिन शत्रियों से सामना इंका हुआ है वो तो साधरण थे लेकिन यह स्वयम भगवान के अफ्तारें इनका सामना करना किसी की वश्की बात नहीं है इसलिए यह मन्हिमान हज रहे है आगे है क्यों लखनमनी सीड तुमारा को नहीं दान विदित संसारा मात पिताई उर्ण भैनी के गुरुण रहा सोच बड़ जी था अब यहां पर लक्षभण जी क्या कहुने हैं.. अब लक्षभण जी कह रहें आप के शीर सभाव को कौन नहीं जानता सारा सनसाल जानता है माता, पिता, माता .. पता है उर्ण है कि आप माता के और पिता के रण से बुली-प्रकार उरिंड हो चुके हैं लेकिन अब गूरू के रढ़IST बारे में सोच रहे हैं अब यापार माता के रढ़ियो light इसके बाद्य पॉरानी कता है वो पॉरानिकत है क्या है कि एक बार जो जम्दनी जी थे जो परशुराम जी के पिता थे उन्होंने माता को या अपनी पत्नी को लबड़ी लेने के लिए विजा या ऐसे इंधनी की रूपे विजा आप देख लीजिए तो इंधन लेने जब गए थी तो आते आते बहुत दे इस प्रकार इस पीताजी को से उरणि है जब उनकी पृता स़वास हो जैता है तो उनके पिता की मतलब माता जी की बार में सकाय जाता है कि माता जी परश्वराम जी से कहती है उनकी कि आप जाकर के उनका जीव लेकत क्या हो तो परश्वराम जीव लेकत क्या आता है और उनको भी जीवित कर दिया जाता है तो इस प्रेकार माता और पिता के रिण से उरिण हो चुके हो आप गुरु के रिण से उरिण हो चाते हो अब गुरु का आपवार यहां पिर शिव जी कि चो जिने ही माठी काड़ा और। वह भी आपके हमारे माठी काड़ा। दिने नहीं डी को पाद कि दीन बीत रहे हैं दीर दीरे बढ़ रहा है। ऐसी आपका क्नी ऑच्छित को प्यापार करने वाला माइन हो मैं ध Раз को श्रानिक औरा कोOLी में खेली खोल देता हूं ताकि आपका रिंड चुब जाए सुनी कट्व बचन में कुठार सुधारा और लक्षण जी के कठोर बचन सुन करके फिर से पर्शन आंगी तो नहीं अपना परसा सुधारा हाई हाई सभा कुकारी और सारे सभा में हाई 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 कुकार हो गई कि ह लक्ष्मन को दिखाते हैं तो कर दो रजंशी कहते हैं कि भार मुझे फणार करसा लें है आ लुए आप को ब्रहमन समझ कर छोड़ रहाओं आप द्रहां मिलेन असमें कि आपका सामना हुआ ना डुक्त कोई शत्रीय शें से नहीं हुआ कि देवता घृर के बहणे कि आप जो है वह देवता लोग भामन वह धर में शोबा अचिए अच्य लगते हैं आप अपने घर में शेर बने बने फिरते हैं आपका किसी वीडियो दख्तिया भी सामना नहीं हुआ है अनुचित कहें सब लोग पुकारा रगुपती सेहने लखन होने वारे कि अनुचित है अनुचित है लक्ष्मन के वतन सुन करके सभा में जितने भी वहाँ पे लोग पुकती थे वो सबी कहने लगे कि यह अनुचित है अनुचित है तब रगुपती सेहने लखन निवारे तब राम जी ने लक्ष्मन को दिछे नेत्रों से देख कर रिशान्त होने का इशारा किया लखन उतर आहुती सरिस रगुबर को पक्रिसानु कि लक्ष्मन के जो उत्तर ते वो रगुबर यानी कौन परश्मनाम जी के क्रोध में घीका कारी कर रहते यानि परश्मनाम जी का क्रोध क्या हो अगनी और सभी में लक्ष्मन जी के जो कठोर बचन ते वो घीका कारी कर प्रश्री राम जी ने प्रश्री राम जी की क्रोध को शांत करने के लिए शीतर वाणी में बचन बोले कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा फिर विलेंगे आज से नए डॉपे के साथ नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नवश्कार